गाइस आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम बात करेंगे bajaj chetak urbane 2024 वाला वेरिएंट जो कि लेटेस्ट वेरिएंट है Bajaj Chetak का। अब इसके अंदर आपको दो मॉडल मिलते हैं, एक है टेक पैक जिसके अंदर आपको हिल होल्ड मिल जाता है, रिवर्स मोड मिल जाता है, ऐप कनेक्टिविटी फुलफिल हो जाती है और साथ में स्टैंडर्ड जो वेरिएंट है उसके अंदर ये तीन फीचर्स नहीं दिए गए हैं। वहीं पर फिजिकल चेंजेस की बात करें तो दोनों ही मॉडल के अंदर आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। अगर प्राइसिंग की बात करें तो टेक पैक और स्टैंडर्ड दोनों के अंदर लगभग आठ हज़ार रुपये का डिफरेंस रहेगा, जो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं वीडियो में। साथ में इसकी सब्सिडी कितनी रहेगी, कलर क्या है, वारंटी क्या है, वो सब कुछ डिस्कस करेंगे। बट शुरुआत कर लेते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे इसकी की की। तो यहाँ पर आपको फोब की दी गई है, दो चाबियों का सेट रहेगा, डिजाइन वाइज भी काफी अच्छी है और यहाँ पर भी आपको इग्निशन स्विच नहीं मिलेगा, की लॉक नहीं मिलेगा जैसा ओला में दिया गया है। चेतक के अंदर आपको काफी क्लासिक लुक के साथ में राउंड शेप के अंदर एलईडी डीआरएल मिल जाएगा और हेडलैम्प का जो सारा सेटअप है वो भी एलईडी के अंदर दिया गया है। सेंटर में गौर करके देखेंगे तो चेतक का एक छोटा सा लोगो भी दिया गया है। बात करें इसकी आरवीएम की तो टोटल मेटल के अंदर है, ट्रायंगल शेप के अंदर ये दिए गए हैं और बिल्ड क्वालिटी आपको एक एक पार्ट्स की काफी अच्छी मिलने वाली है। फ्रंट पैनल पर नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस मिल जाएगा, एक ग्रिल भी दी गई है ड्यूल टोन के अंदर जिसके जस्ट पीछे हॉर्न की फिटिंग्स दी गई हैं। टर्न इंडिकेटर की बात करें तो डिजाइन वाइज भी काफी अच्छे हैं और एलईडी के अंदर दिए गए हैं, तो इनकी नाइट विजिबिलिटी भी काफी अच्छी होने वाली है। मटेरियल की बात करें तो मैक्सिमम पैनल्स आपको मेटल के अंदर ही दिए गए हैं चेतक के अंदर। फ्रंट फेंडर की डिजाइन कुछ ऐसी दी गई है और भाई ये भी मेटल के अंदर मिलने वाला है आपको। अब आ जाते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन की तरफ जो थोड़ा डिफरेंस मिलने वाला है। आजकल आपने देखा होगा जनरली टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर दिए जाते हैं स्कूटर्स के अंदर भी, बट चेतक के अंदर आपको सिंगल साइडेड लोडेड लिंक वाला सस्पेंशन मिलने वाला है। टायर की बात करें तो यहाँ पर रहेगा नाइंटी बाई नाइंटी का ट्वेल्व इंच की एल्यूमिनियम एलॉय व्हील रिम के साथ में। ब्रेकिंग के अंदर आपको पहले देखा होगा आपने डिस्क ब्रेक दिए जाते थे चेतक के अंदर, बट चेतक urbane के अंदर आपको कॉम्बी ब्रेक्स दिए जाते हैं ड्रम ब्रेक के साथ में। अब इसकी व्हील रिम की डिजाइन कैसी है तो दूसरी तरफ आके चेक कर लेते हैं। काफी अच्छी लुक्स के साथ में आपको एलॉय व्हील रिम दी गई है जो ब्लैक फिनिश के अंदर है। फ्रंट साइड कवर करने के बाद में आ जाते हैं चेतक urbane की लेफ्ट साइड प्रोफाइल की तरफ। तो यहाँ पर एक फ्रेम के अंदर देख सकते हैं स्कूटर कुछ ऐसे डिजाइन का दिखने वाला है। टेक पैक और स्टैंडर्ड के अंदर आपको बॉडी के अंदर कुछ भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, जो भी डिफरेंस है वो केवल सॉफ्टवेयर के अंदर दिए गए हैं। चेतक को चलाने के लिए आपको आरसी और डीएल दोनों की जरूरत पड़ेगी क्योंकि एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। और इसके साइड स्टैंड को देख लें तो भाई ये भी आपको कुछ अलग ही लुक्स के साथ में दिया गया है। फुटबोर्ड को फ्लैट सरफेस के साथ में दिया गया है, आप यहाँ पर कंफर्टेबली पैर रख सकते हैं, कोई छोटा मोटा सामान भी रख सकते हैं। बट बात कर लें एलपीजी सिलेंडर की तो भाई वो तो आप यहाँ पर नहीं रख पाएंगे। अदर स्कूटर में आपने हैंडल के पास में हुक देखा होगा, बट यहाँ पर थोड़ा यूनिक ही स्टाइल के अंदर हुक दिया गया है। इसके ऊपर आप एक आध किलो तक वजन टांग सकते हैं और इजीली फोल्ड और अनफोल्ड हो जाता है। सीट को देख लें तो काफ़ी लंबी साइज़ के अंदर है। इसके जो कुशन्स हैं वो काफ़ी सॉफ्ट दिए गए हैं ताकि राइडिंग के टाइम पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी।
आपने देखा होगा इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर जो सीट होती है उसकी साइज़ काफ़ी कम हो जाती है, बट यहाँ पर आपको लगभग पेट्रोल स्कूटर जितनी ही लंबाई मिल जाएगी सीट के अंदर। पास में आपको मेटल की ग्रिप रेल भी मिल जाएगी जिसके ऊपर आपको ड्यूल टोन के अंदर टेक्सचर देखने को मिलेगा। गाइस अगर आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो इसी तरह की डिटेल्ड वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। साइड पैनल भी आपको मेटल के अंदर दिया गया है और डिजाइन को देख लें तो क्लासिक लुक के साथ में आता है। यहाँ पर आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेंगे। आप बताइए कि आपको ग्राफिक्स के साथ में अच्छे लगते हैं या विदाउट ग्राफिक्स के साथ में स्कूटर अच्छे लगते हैं। पिलियन राइडर फुटरेस्ट कुछ ऐसी डिजाइन के दिए गए हैं और अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो भाई मैंने ऐसी बिल्ड क्वालिटी वाले पिलियन राइडर फुटरेस्ट किसी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर नहीं देखे हैं। अगर आपने कहीं देखे हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। भाई फाइनली आ जाते हैं इसकी मोटर की तरफ। तो यहाँ पर आपको 4.2 किलोवाट की बीएलडीसी मोटर मिलेगी जो IP67 के साथ में है, तो पानी वगैरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पास में आप देखेंगे तो बैटरी दी गई है जो लिथियम आयन बैटरी है, फिक्स है, आप उसको निकाल कर चार्ज नहीं कर पाएंगे और 2.9 किलोवाट के साथ में आती है। रियर सस्पेंशन को भी देख लें तो ऑफसेट मोनोशॉक एब्जॉर्बर दिया गया है जो फिक्स है, आप इसको एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। ब्रेकिंग के अंदर फ्रंट के जैसे रियर साइड में भी ड्रम ब्रेक दिए गए हैं और टायर साइज भी सेम रहेगी 90 बाई 90 की, 12 इंच की एल्यूमिनियम एलॉय व्हील रिम के साथ में। यहाँ पर जो बड़े साइज के टायर दिए गए हैं इसकी वजह से आपको ऑन रोड काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी मिलेगी और दोनों ही टायर ट्यूबलेस दिए गए हैं तो पंक्चर वगैरह की भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। गाइस एक एक करके सारे पॉइंट्स कवर कर रहे हैं, बट फिर भी अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर रिवर्ट कर दूंगा। फ्रंट और लेफ्ट साइड कवर करने के बाद में फाइनली आ जाते हैं इसकी रियर साइड प्रोफाइल की तरफ। तो यहाँ पर भी फ्रंट की जैसे आपको सेंटर में एक छोटी सी ग्रिल मिल जाएगी। इसका टर्न इंडिकेटर हो या फिर टेल लैंप हो, सारा सेटअप एलईडी के अंदर दिया गया है। अब चेतक के अंदर मैक्सिमम पैनल्स आपको फाइबर की जगह मेटल के अंदर दिए गए हैं, तो बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ जो फिट एंड फिनिश है वो भी काफी अच्छी मिलने वाली है। दोनों टेल लैंप के बीच में चेतक की प्यारी सी ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। इसके जस्ट नीचे देखेंगे तो नंबर प्लेट लाइट है, नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस दिया गया है और दोनों तरफ राउंड शेप के अंदर रिफ्लेक्टर दिए गए हैं सेफ्टी के लिए। फ्रंट टायर के अंदर जो एलॉय व्हील रिम दी गई थी वैसी ही डिजाइन के अंदर वैसी ही साइज के अंदर आपको रियर साइड के अंदर भी मिल जाएगी। मोटर की जो मैक्स टॉर्क निकल कर आती है वो है 16.2 एनएम की, जिसकी वजह से आप bajaj chetak urbane को 73 किलोमीटर पर आवर तक की टॉप स्पीड तक राइड कर सकते हैं। इस बार आपको चेतक उर्बन के अंदर पोर्टेबल चार्जर दिया गया है। चार्जिंग पिन की बात करें तो कुछ ऐसी डिजाइन की है। इसके अंदर आपको एक कैप मिल जाएगी जो रबर की है सेफ्टी के लिए, ताकि इसके अंदर कोई मिट्टी वगैरह ना जाए। तो एक बार हटा देते हैं तो कुछ ऐसी डिजाइन का आपको यहाँ पर मिलने वाला है। लॉकिंग सिस्टम के साथ में आता है ताकि लूज कनेक्शन की वजह से कोई भी मिसहैपनिंग ना हो। चार्जर की बात कर लेते हैं तो मेटल बॉडी के साथ में है और कुछ ऐसी डिजाइन का रहेगा। पिछले वेरिएंट के अंदर आपको अर्थिंग का कनेक्शन लेना जरूरी था, बट इस बार आप जो नॉर्मल सॉकेट होते हैं घर के वहीं से आप इसको चार्ज कर पाएंगे। अगर इसकी स्पेक्स की बात करें तो ये मेड इन इंडिया है और इसका मैक्सिमम आउटपुट 11.5 एम्पियर का है।
जिसकी वजह से स्कूटर को फोर टू फाइव आवर्स के अंदर फुल चार्ज कर देगा और एक बार चार्ज होने के बाद में 113 किलोमीटर तक की Range ले सकते हैं, जो ए आर आई आई सर्टिफाइड है। चेतक Urbane के अंदर आपको दो राइडिंग मोड मिल जाएंगे, जो रहेगा इको और स्पोर्ट। फाइनली आ जाते हैं स्कूटर की तरफ और यहाँ पर बात करेंगे हम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। डिजाइन वाइज देखें तो अभी भी आपको राउंड डायल के अंदर ही मिलेगा, बट बड़ा अपडेट ये है कि पहले आपको कलर डिस्प्ले नहीं मिलती थी, बट इस बार आपको एलसीडी कलर डिस्प्ले मिलेगी, जिसके अंदर आप गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं। पास में Range शो हो जाएगी, बैटरी के परसेंटेज चेक कर पाएंगे। पास में ऊपर की तरफ देखेंगे तो आपको टाइम भी शो होगा। ऊपर की तरफ जितनी भी इंडिकेशन लाइट्स हैं वो आपको राउंड सर्किल के अंदर दी गई हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की डे और नाइट विजिबिलिटी दोनों ही काफ़ी अच्छी हैं और पहले के मुकाबले इसको काफ़ी इंप्रूव कर दिया गया है, ये कहना गलत नहीं होगा। स्विचेस की बात करें तो राइट साइड में ड्राइव के लिए, रिवर्स के लिए और यहाँ पर स्पेस को ओपन करने के लिए, जैसे एक बार क्लिक करेंगे तो फ्रंट साइड में जो स्पेस दिया गया है हैंडल के पास में वो ओपन हो जाता है। देख पाएंगे आप, जैसे ही इसको आप क्लिक करते हैं तो फ्रंट साइड में धीरे धीरे जो है ये ओपन हो जाएगा और इसी के अंदर आपको एक यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा जो कैप के साथ में आता है। इजीली कैप को ओपन करेंगे और मोबाइल वगैरह आप यहीं से चार्ज कर सकते हैं। यूएसबी पोर्ट के पास में आपको टूल किट और फर्स्ट एड किट बॉक्स मिल जाएगा। राइट साइड में तो नहीं बट लेफ्ट साइड में थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाएगा, छोटी मोटी चीज आप यहाँ पर रख सकते हैं। इसको बंद करने के लिए आपको प्रेस करना है और ये लॉक हो जाएगा। अगर इस बटन को एक बार प्रेस करते हैं तो हैंडल के पास वाला जो है स्पेस ओपन होता है, जिसमें मैंने आपको बताया, और थोड़ी देर प्रेस करके रखते हैं तो सीट अनलॉक हो जाती है। तो सीट को अनलॉक कर दिया है, एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाएगा जहाँ पर आप चार्जर को कनेक्ट करके स्कूटर को चार्ज कर पाएंगे। और इसी के पास में एक छोटी एलईडी लाइट मिल जाएगी जो नाइट में अगर यहाँ पर कुछ सामान वगैरह रखते हैं तो उसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर बूट स्पेस की बात करें तो चेतक Urbane के अंदर 18 लीटर का मिलता है, आप इसके अंदर चार्जर कैरी कर सकते हैं। अगर हेलमेट की बात करें तो फुल साइज हेलमेट तो नहीं रख पाएंगे, बट नॉर्मल साइज हेलमेट आप यहाँ पर आराम से रख सकते हैं। इसके अंदर आपको एक फर्स्ट एड किट मिल जाएगा और एक बुक मिल जाएगी राइडिंग इंस्ट्रक्शन के लिए। अब सीट को डाउन करते हैं और चलते हैं जल्दी से हैंडल के पास में। राइट साइड की स्विचेस हमने कवर कर लिए हैं, लेफ्ट साइड के मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या कुछ दिया गया है bajaj chetak urbane के अंदर। तो स्कूटर को दोबारा से ऑन कर लेते हैं और लेफ्ट साइड के अंदर हेडलाइट के लिए, इसी के पास में देखेंगे तो हाई बीम लो बीम के लिए, टर्न इंडिकेटर के लिए, हॉर्न के लिए और इसी के पास में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए स्विच मिल जाएंगे। अब एक चीज और बताना चाहूंगा कि मान लीजिए आपका स्कूटर स्लोप पे खड़ा है तो आप जो है मैनुअली यहाँ पर साइड लॉक लगा सकते हैं ताकि ढलान के अंदर जो है स्कूटर आपका इधर उधर ना हो। और इसको अनलॉक करने के लिए आपको सिंपली लीवर को थोड़ा प्रेस करना पड़ेगा तो ये फिर से अनलॉक हो जाएगा। गाइस अब बात कर लेते हैं वारंटी की, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर वारंटी काफी इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर आपको तीन साल और पचास हजार किलोमीटर तक की व्हीकल वारंटी मिलती है। चेतक Urbane के अंदर आपको चार कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। वहीं पर इसके डायमेंशंस की बात करें तो मैंने स्लाइड ऐड कर दी है, आप वीडियो पॉज करके चेकआउट कर सकते हैं। सब्सिडी की बात करें तो वो रहेगी seventeen thousand eight hundred ninety seven rupees. वहीं पर एक्स शोरूम प्राइस रहेगी टेक पैक के अंदर one lakh twenty three thousand rupees. वहीं पर जो नॉर्मल वेरिएंट है, स्टैंडर्ड वेरिएंट है, उसकी एक्स शोरूम प्राइस रहेगी वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। तो गाइज ये था आज का वीडियो bajaj chetak urbane 2024 वाले वेरिएंट के ऊपर जो स्टील बॉडी के साथ में आता है।
अगर आप एक रिलायबल और मजबूत इलेक्ट्रिक स्कूटर ढूंढ रहे हैं तो Bajaj Chetak Urbane आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो गाइज इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.